एक टाइम ट्रेवल की यात्रा पर निकलने जा रहे हैं मिथुन राशि के लोग, क्योंकि इस समय पर शनिदेव वक्री स्थिति पर रहेंगे। एक ऐसा समय होगा जिस समय पर शनिदेव वक्री स्थिति पर आकर के आपको भूतकाल में ले जाएंगे, जिसके माध्यम से आज आप अपने वर्तमान को ठीक कर सकते हैं। एक ऐसा समय होगा जिस समय पर पास्ट की यात्रा पर आप निकलेंगे। यदि आपने इस वीडियो को समझ लिया, जान लिया, तो यकीन मानिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि आपके कदम चूमने को तैयार है। एक ऐसा समय होगा जिस समय पर प्रबल योग कारक होने वाले मिथुन लगन मिथुन राशि के शनिदेव वक्री स्थिति पर आ रहे हैं। ये चार महीने सत्रह दिनों तक वक्री रहेंगे। इसका मतलब ये एक ऐसा समय होगा जिस समय पर मेरे भाग्य का मुझे भरपूर साथ मिलता ही है और साथ ही साथ कोई रुकावट और परेशानियां, यदि कोई बाधाएं बनी हुई हैं जीवन में, तो आज उसी का समाधान होने को तैयार है। ये एक ऐतिहासिक वीडियो हो सकता है आपके लिए। जानिएगा, समझिएगा और कैसे इसको अप्लाई करके अपने जीवन में आप लाभ को प्राप्त कर सकते हैं, इस बात को जानिएगा। प्रारंभ करते हैं उस शनिदेव से जिनका आगाज हुआ था 17 जनवरी सन 2023 को, ठीक आपके भाग्य भाव पर। भाग्य भाव पर आकर के कईयों के जीवन में भाग्योन्नति का एक अच्छा संचार भी इन्होंने प्रदान किया। बहुत से लोग ऐसे होंगे मिथुन राशि के जिनके जीवन में बहुत बड़ी उपलब्धियां प्राप्त हो चुकी हैं, लेकिन कुछ भाई बहन ऐसे भी होंगे जिनका अपने निष्ठा, अपने कर्तव्यों के बावजूद उन्हें वो प्रतिफल प्राप्त नहीं हुआ जिनके वो वास्तव में हकदार हैं। तो समझिए ये एक ऐसा समय है जहां पर आपको पुराने समय को प्राप्त करने की अभिलाषा को जागृत करने का समय है। टाइम से जोड़ा जाता है शनि को, शनि को काल कहा गया है और इसी कारण से ये एक ऐसा समय है जिस समय पर वक्री स्थिति में आकर शनिदेव एक घर पीछे का परिणाम देंगे। अर्थात ये एक ऐसा समय होगा जहां पर जा करके आप अपने परेशानियों से मुक्त हो सकते हैं। समझिएगा, शनिदेव ठीक भाग्य भाव पर हैं, आप सबको विदित है। अब जब ये वक्रत स्थिति पर आते हैं, इनके अंदर चेष्टा बल की वृद्धि हो जाती है। अर्थात चेष्टा बल किसे कहेंगे? आप किसी काम को कर रहे हैं और आप में अचानक से चेष्टा आ गई, अर्थात उस काम को आप ज़्यादा फोकस ढंग से कर पाएंगे, ज़्यादा आपको उसमें ध्यान लगा करके उस काम को कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा, शनि को जो डिलीवर आपको करना है वो अपने वक्रत्व स्थिति में सबसे ज़्यादा मजबूती से प्रदान करेगा और शायद इसी कारण से भाग्य का भरपूर साथ हमें प्राप्त हो सकता है इन चार महीने सत्रह दिनों में।
एक ऐसा समय है जिस टाइम पर जो विद्यार्थी हैं उच्च शिक्षा को प्राप्त करने जा रहे हैं, तो हाँ शनिदेव नवम भाव पर वक्री हो रहे हैं, अर्थात उनके उच्च शिक्षा में एक नए ग्रोथ का अवसर प्राप्त होगा। अपने जो पढ़े हैं हमने, हमने जो पढ़ा है, जो ज्ञान प्राप्त हमने किया है, उसको उस ज्ञान के माध्यम से हम सफलता के मुकाम को प्राप्त कर पाते हैं। एक ऐसा समय होगा। यदि आप अपने सीनियर, अपने बॉस के साथ आपके रिलेशन अच्छे नहीं हैं, तो शनि नवम भाव पर ही वक्री हो रहे हैं, उनका समर्थन, उनका साथ भी आपको प्राप्त होता है। जो आपके सहकर्मी हैं, जिनके साथ आप कार्य क्षेत्र में अनुकूल स्थिति को प्राप्त करना चाहते हैं, उनका सपोर्ट भी आपको मिल पाता है। अर्थात वहां पर चेष्टा बढ़ गई है शनिदेव की, और इस कारण से उसका परिणाम और अधिक मजबूती से मिलेगा। जब वास्तव में ये वक्रत स्थिति आती है तो शनि देवता हमको पृथ्वी से देखने पर ऐसा लगता है कि वो कुछ टाइम के लिए पीछे चले गए हैं, लेकिन वास्तव में वो उस, उस स्थान से मूव कर रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं, और जिसके कारण से हमें ये प्रतीत होता है वो पीछे जा रहे हैं, परंतु ग्रह वहीं पर रहते हैं, अर्थात वहां पर उनका टाइम जो समय है वो कुछ समय के लिए और अधिक बढ़ जाता है, और इसी कारण से उनको यदि अच्छा फल देना है तो भी बहुत मजबूती से प्रदान करेंगे, और बुरा फल देंगे तो भी बहुत मजबूती से प्रदान करेंगे। चूंकि मिथुन राशि के लिए योग कारक होते हैं, पूरे 30 साल के बाद आपके भाग्य भाव पर उपस्थित हैं और फिर अगले 30 साल के बाद आएंगे, और इस कारण से ये भाग्य उन्नति का एक श्रेष्ठ और अंतिम अवसर यदि कहा जाए तो कोई गलत बात नहीं होगी, क्योंकि 29 मार्च को ठीक ये आपके भाग्य भाव को छोड़ करके कर्म भाव पर चले जाएंगे। हालांकि वो समय भी करियर के दृष्टिकोण से बहुत श्रेष्ठ समय होगा। अब जब ये नवम भाव पर है तो इनका प्रभाव एक घर पीछे पड़ गया, अर्थात अष्टम भाव पर पड़ गया। अष्टम भाव अभी अभी पिछले ट्रांजिट के अनुसार 23 से पहले का जो ट्रांजिट था शनि को, तो इस अष्टम भाव को क्रॉस करके ही उन्होंने नवम भाव पर उनका प्रवेश हुआ था। इसलिए अब उनके लिए वो, वो जो रास्ता है वो इजी रास्ता है शनि के लिए कि हाँ भाई मुझे वहाँ जाना है। और वहाँ जैसे कि आप ये समझिए कि कोई काम आपने किया है, अचानक से आपको याद आया कि अरे वहाँ मुझसे कुछ भूल हो गई है, और आप जा करके फिर से उस काम को करके आते हैं। ठीक इसी प्रकार से एक ऐसा समय है जहाँ पर आप अपने पुराने काम को पुनः फिर से काम करके उसे एक अच्छा समय बना सकते हैं। शनिदेव को मजिस्ट्रेट कहा गया है, न्यायाधीश कहा गया है शनि देवता को। क्यों कहा गया है, इसका साफ ये मतलब होगा, एक मजिस्ट्रेट को इस बात से कोई मतलब नहीं होता कि सामने यदि कोई प्रार्थी है वो मेरा मित्र है या फिर मेरा शत्रु है। एक मजिस्ट्रेट तो ये देखता है कि भाई तथ्य सामने क्या आए हैं, क्या कारण है, किस मतलब किस कारण से इसे सजा प्राप्त हो रही है, और वो उसे सारा का सारा हिसाब करने के लिए इस समय पर मान लीजिए कोई बुरा रिजल्ट आपको मिल रहा है तो शनि देवता अभी पुनः फिर से उस, उसको फिर से रीओपन होगा आपका फाइल, आप ऐसा समझ सकते हैं।
और यदि कुछ कमी रह गई है तो उसमें कलम चलेगी, उसमें सुधार होगी और वो मेरे भाग्य की उन्नति के रूप में मुझे दिखाई देगा। अष्टम भाव मेरे रुकावट, बाधा, डिप्रेशन, तनाव का होता है, तो जिस किस कारण से मुझे ये प्राप्त हो रही है, वहां पर शनिदेव जा रहे हैं और वहां पर यदि कुछ काम करना है तो वहां पर वो काम करके आपको एक सुख स्थिति प्रदान करा जाएंगे। इस समय पर जो आपको चाहिए वो यही चाहिए, आपको अष्टम भाव से भी इस समय पर जुड़ने का एक अवसर प्राप्त हुआ है, जहां पर वहां पर आपका कर्म स्थापित हो गया है, आप ऐसा मानिए। क्योंकि कोई ग्रह जब वक्री अवस्था में आता है तो 50% का रिजल्ट अपने अष्टम भाव का भी प्रदान करता है। इसलिए कहीं पर कोई बात यदि है तो इस समय पर आपको गुप्त रखनी होगी अपने कर्मों से जुड़ा हुआ कोई काम। अपने काम को हम क्या करते हैं, कुछ कार्य आगे बढ़ा नहीं कि हम लोगों को बताना प्रारंभ कर देते हैं और बस यही हमसे मिस्टेक हो जाती है। अर्थात इस वक्रत्व स्थिति में आपको अपने बातों को गुप्त रखना है, अपने कार्य क्षेत्र से जुड़े हुए कार्य को। तो निश्चय मानिए यहाँ पर एक बड़ा परिवर्तन आपका इंतजार कर रहा है, क्योंकि अष्टम भाव परिवर्तन का होता है और इसी परिवर्तन को करने के लिए शायद शनिदेव पुनः फिर से आपके केस को रीओपन करेंगे। एक मजिस्ट्रेट है और उसके बाद जो उनका कलम चलेगा, उनके बाद जो उनका डिसीजन आएगा, सोचिए वो कितना बेहद अनुकूल हमारे लिए हो सकता है। ठीक इसी समय पर एक टाइम ऐसा आएगा जिस टाइम पर धन की कोई बड़ी हमको इनकम की प्राप्ति हो सकती है, एक बड़ा धन का लाभ हो सकता है। हम कोई गारंटी नहीं देते, लेकिन फिर भी एक ऐसा समय होगा जिस समय पर मुझे धन की बड़ी आवश्यकता है या धन से जुड़े हुए कोई प्रॉब्लम आ रहे हैं, वहां पर मुझे मुक्ति मिल सकती है। कैसे होगा, ध्यान दीजिएगा। शुक्रदेव जिसे धन का कारक माना गया है, ठीक इस समय पर जब ये वक्री अवस्था रहेगा तो ठीक एक समय होगा 31 जुलाई से 31 जुलाई से लेकर के 16 अगस्त तक शुक्रदेव उपस्थित रहेंगे सिंह राशि में, जो कि ठीक आपके तीसरे घर है मिथुन राशि के। अब इस हिसाब से देखा जाए तो शनि की दृष्टि आ गई शुक्र पर और शुक्र की दृष्टि चली गई शनिदेव पर। एक ऐसा योग बन गया जिसे हम कहेंगे समसप्तक योग। और अच्छा, अच्छी बात तो ये हो गई कि शुक्र भी आपके योग कारक हैं और शनि देव भी आपके योग कारक हैं। दो ग्रहों का योग कारक ग्रहों का आपस में दृष्टि संबंध कोई बड़ी उपलब्धि को दिला सकता है। शुक्र को धन का कारक कहा गया है और शनिदेव हमारे कर्म के कारक हैं और इस कारण से मेरे कैरियर में, मुझ, मेरे काम में ही मुझे धन की प्राप्ति होती है। शुक्र को प्रेम कहा गया है, इसलिए आपको इस समय पर अपने काम धंधे से प्रेम हो जाएगा। आप ज़्यादा फोकस होकर के, फोकस ढंग से अपने कार्य को कर पाएंगे। और यकीन मानिए, शनि की दृष्टि अभी तक जो इनकम भाव पर पड़ रही थी, तीसरी दृष्टि, अब वक्रत्व के कारण उनकी दृष्टि अब पीछे चली गई है। तो इस कारण से जो तीसरी दृष्टि से इनकम के मार्ग को कहीं ना कहीं यदि रोक रहे थे, तो ये एक ऐसा समय है, चार महीने सत्रह दिनों का समय, जिस समय पर मैं अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए काम कर सकता हूँ। मेरी कोई ड्रीम है, कोई डिज़ायर है मेरे, मैं उनके लिए काम कर सकता हूँ, क्योंकि शनि की दृष्टि अभी पीछे की ओर है तो आगे की दृष्टि उनकी कमज़ोर हो चुकी है, अर्थात लाभ के ये एक बड़े अवसर के रूप में आपको निकल करके सामने आ सकता है। करना सिर्फ इतना है, अपने कार्य को गुप्त रखिए। कौन कैसा, आपने देखा होगा कई वीडियो ऐसे ऐसे भी हैं जहां पर शनि की स्थिति को अच्छा बताया जा रहा है, बुरा बताया जा रहा है। हम इस बात की कहीं पर कोई नहीं, किसी को अच्छा या बुरा नहीं कहते। हरि अनंत हरि कथा अनंता, कह ही सुना ही बहु विधि सब संता। अपने अपने अनुसार सभी एस्ट्रोलॉजर भाई बहन Prediction दे रहे हैं और सब अच्छे हैं, सब बहुत अच्छे हैं। और शायद इसी कारण से आपके जीवन में सबका यही प्रयास होता है कि आपके जीवन को कोई अच्छा प्रभावित बना सके। ये एक ऐसा टाइम ट्रेवल होगा इस चार महीने सत्रह दिन का, जहां पर हम जा कर के अपने जीवन में जो बाधाएं हैं, चुनौतियां हैं, उनसे बाहर निकल सकते हैं। अष्टम भाव गुप्त रिसर्च का होता है। इस समय पर आप रिसर्च से जुड़ेंगे, कोई ऐसा काम करेंगे जिस काम के प्रति आपकी अंतरात्मा से आवाज आती है। एक ऐसा काम होगा जहां पर यदि आप रिसर्चर हैं, यदि आप लेखक हैं, कोई पब्लिश करना चाहते हैं कोई बुक वगैरह, उसके लिए भी एक अनुकूल समय होगा। यदि आप साइंटिस्ट हैं, आपके लिए अनुकूल समय होगा। यदि आप आध्यात्म से जुड़े हुए हैं, ऑकल्ट साइंस से जुड़े हुए हैं, यदि आप एस्ट्रोलॉजर हैं, आपके लिए अनुकूल समय होगा, क्योंकि अष्टम भाव यहाँ पर प्रभावी हो रहा है और यही वो भाव है जो बदलाव का स्थान है। और इसलिए शनि का वक्रत्व स्थिति पर आना कहीं से भी आपके लिए नुकसानकारी नहीं, बल्कि शुभ और कल्याणकारी ही होगा। इस समय पर देवाधिदेव महादेव की आराधना कीजिए और उनके आशीर्वाद से और शनिदेव की कृपा से ये चार महीने सत्रह दिनों का समय सर्वश्रेष्ठ समय साबित जरूर होगा। उम्मीद है आप सबने इसे समझा, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।